टीना अपने माता पिता की एकलौती लड़की थी। उसके पापा एक गवर्नमेंट ऑफिसर थे, जिनका ट्रांसफ़र दूसरे शहर में हो गया। टीना अपने माता पिता के साथ दूसरे शहर में आ गई। उसके पापा ने वहाँ पे एक नया घर खरीदा।
देखो बेटा, ये रहा अपना नया घर। बताओ कैसा लगा? यहाँ पे तुम्हें किसी भी चीज़ की दिक्कत नहीं होगी।
टीना उदास मन से अच्छा कहते हुए वहाँ से चली गई, क्योंकि उस वो दुखी थी। उसके सारे पुराने दोस्त बिछड़ चुके थे, उसके स्कूल के दोस्त, उसके कॉलोनी के दोस्त बिछड़ चुके थे। वो बहुत ही दुखी हो गई थी। टीना ने सोचा, अब मैं यहाँ पर नए दोस्त बनाऊँगी, और वो नए दोस्त की खोज में गार्डन में घूमने लगी। तभी उसे बहुत सारे बच्चे वहाँ पर दिखाई दिए। वे लोग कुछ ढूंढ रहे थे। टीना उनके पास जाकर बोलती है,
क्या ढूंढ रहे हो तुम लोग? क्या तुम्हारी मैं मदद कर सकती हूँ वो चीज़ ढूँढने में जो तुम ढूंढ रहे हो?
उधर से एक लड़का आता है और कहता है,
नहीं नहीं, कोई ज़रूरत नहीं है, हम हमारी चीज़ खुद ढूंढ लेंगे।
तभी टीना को उस चीज़ को देखकर याद आता है कि एक आंटी ने मुझे ऐसी ही एक पेन दिया था, और फिर वो दौड़ते हुए घर की ओर आती है और घर पे जाने के बाद अपने रूम में चली जाती है। रूम में जाने के बाद वो बस्ता उठाती है, उसमें से वो पेन निकालती है। उसे उस आंटी की बातें याद आने लगती है। उस आंटी ने कहा था कि जब तक तुम इस पेन को संभाल पाओ जब तक ही अपने पास रखना, वरना इसे कहीं दूर जाकर फेंक देना। फिर टीना सोचती है कि इस jaduyi pen का यूज़ मैं अपने स्कूल में करूँगी। फिर नेक्स्ट डे वो स्कूल जाती है। स्कूल जाने के बाद वो क्लास में देखती है सारे बच्चे बहुत शोर कर रहे थे, हंस रहे थे, खेल रहे थे, लेकिन टीना से कोई भी बात नहीं कर रहा था और टीना पे हंस रहे थे। टीना को बहुत बुरा लगता है, वो साइड में जाकर रोने लग जाती है। फिर क्या था, नेक्स्ट डे फिर स्कूल जाती है और नेक्स्ट डे स्कूल में मैम एक अनाउंसमेंट करती है, हेलो मेरे प्यारे बच्चों, हमारे स्कूल में एक कंपटीशन होने वाला है, स्टोरी कंपटीशन। जो सबसे अच्छी स्टोरी लिखेगा उसे सबसे अच्छा प्राइज़ मिलेगा। फिर इस कंपटीशन में टीना भी पार्टिसिपेट करती है और वो उस पेन का यूज़ करती है। फिर उसे पता चलता है कि वो इस कंपटीशन में जीत चुकी है। फिर क्लास टीचर उसकी तारीफ़ें करती है और उसे बहुत सुंदर सा प्राइज़ देती है।
टीना बहुत खुश होती है और क्लास के बच्चे भी धीरे धीरे टीना के फ्रेंड्स बनने लगते हैं। टीना jaduyi pen का यूज़ करती है और प्राइज़ जीतती रहती है। क्लास के बच्चे टीना से जलने लगते हैं और टीना को भी एटीट्यूड आ जाता है। फिर वो किसी से अच्छे से बात नहीं करती और सारे बच्चे उससे और जलने लगते हैं। इसके बाद में टीना के धीरे धीरे सारे फ्रेंड्स भी दूर होते चले जाते हैं। टीना दुखी होने लगती है। फिर वो घर आके उस बॉक्स को उठाती है और देखती है उस बॉक्स पे लिखा था, लालच बुरी बला होती है। फिर टीना उस बॉक्स को विंडो से बाहर फेंक देती है और अपनी लाइफ में फिर खुशी खुशी रहने लग जाती है। तो बच्चों, कैसी लगी आपको हमारी कहानी? कमेंट करके ज़रूर बताएं।